Hello guys, welcome to my YouTube channel. आज के इस लेक्चर में हम Subphylum Uniramia के बारे में पढ़ेंगे। लास्ट लेक्चर में हमने आर्थ्रोपोड के थ्री फाइलम को कवर कर लिया था और ये फोर्थ वन फाइलम है आर्थ्रोपोड का, which is subphylum Uniramia. आज के इस लेक्चर में जो हम आउटलाइन जो है उनको कवर करेंगे, उनमें से सबसे पहला टॉपिक है general characteristics of Uniramia. Then हम इसकी क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे। इसकी क्लासिफिकेशन में मेन फोर जो हैं वो क्लासेस हैं। फर्स्टली जो क्लास है Chilopoda, class Diplopoda and class Insecta and class Pteropoda. ये फोर मेन क्लासेस हैं जिनको हम इस लेक्चर में कवर करेंगे और साथ यूनिरेमिया की जनरल करैक्टरिस्टिक्स को भी पढ़ेंगे। यूनिरेमिया की जनरल करैक्टरिस्टिक्स में देख लें। फर्स्टली है uni mean one, rami mean branch, branch mean single branch, uni rami mean single branch. ये जो यूनिरेमिया है इसका नेम जो है इस बात पे, इस क्वालिटी पे अराइज हुआ है कि इनके पास सिर्फ सिंगल ब्रांच होती है इनकी लेग्स की। कुछ आर्थ्रोपोड लास्ट टाइम हमने पढ़ा था, कुछ बाईरेमस होते हैं, ट्राईरेमस होते हैं, जिनके सिंगल जो जॉइंट होता है, सिंगल जो एक अपेंडेज होती है उसके साथ थ्री मोर अपेंडेजेस या टू मोर अपेंडेजेस होती हैं और उनके जॉइंट बने हुए होते हैं अपेंडेजेस के। लेकिन इसके अंदर क्या होता है, सिंगल ब्रांच होती है और वही जो है वो इनकी अपेंडेज के तौर पर राइज होती है इनकी बॉडी के साथ और ये एज अ लिम्ब जो है वो काम करती है। इसके आगे फर्दर कोई भी ब्रांचिंग नहीं होती। और ये ग्रुप होता है, ये एक फाइलम है, सब फाइलम है आर्थ्रोपोड का। आर्थ्रोपोड एक्चुअली ये आ, हमारे पास जो स्मॉल जो एनिमल हैं, क्रस्टेशियंस हैं, ये इंसेक्ट्स हैं, इनका जो है वो फाइलम है। उसके बाद इसकी कुछ करैक्टरिस्टिक्स मेन यही हैं कि इनके पास one pair of antenna present होता है। One pair of antenna, antenna जो होता है वो सेंसरी ऑर्गन होता है जो कि मतलब सेंस करने के लिए थ्रेटन को जो कि इन्वायरमेंट में पाया जाता है, फूड को डिटेक्ट करने के लिए। आ, तो इस तरह इनके अंदर जो सेंसरी स्ट्रक्चर जो होते हैं वो एंटीना होते हैं और ओनली वन पेयर जो होता है वो फर्स्ट सेगमेंट और माउथ वाले पार्ट के ऊपर प्रेजेंट होता है। और इनके पास जो होते हैं वो फूड ऑब्टेन करने के लिए कुछ ऑर्गन होते हैं, जैसे कि मैंडिबल हो गया, मैग्जिला हो गया, ये माउथ पार्ट होते हैं इसके, जो कि इसको फूड अपटेक करने में, अपनी फीडिंग हैबिटेट को कंप्लीट करने में उसको हेल्प करता है, ठीक है। उसके बाद मोस्ट यूनिरेमस, ठीक है, ये जो यूनिरेमस है ये मोस्टली क्या होते हैं, ये टर्शियल होते हैं। टर्शियल मीन के ये लैंड पर एग्जिस्ट करते हैं और कुछ जो होते हैं some some are aquatic for part और all of their life cycle. और कुछ जो होते हैं वो अपनी लाइफ का कुछ पार्ट होता है अपना, हो सकता है वो रिप्रोडक्शन करने के लिए, अपने लाइफ साइकिल जो उसको रिपीट करने के लिए या उसको कंप्लीट करने के लिए एक्वेटिक रीजन में चले जाएं।
नेक्स्ट जो है इसका है कि ये स्ट्रिक्टली यूनिरेमस होते हैं, मीन टू से ये स्ट्रिक्टली जो है वो इसको क्या करते हैं, यूनिरेमस को, यूनिरेमियन जो है स्ट्रिक्टली यूनिरेमस होते हैं। उनके पास अपेंडेजेस जो होती हैं वो सिंगल ही होती हैं, इनकी कोई भी आगे फर्दर जो होती है वो ब्रांचेस बनी हुई नहीं होती, सिंगल ब्रांच होती है। उनकी बॉडी होती है, बॉडी होती है बायलैटरल सिमेट्री होती है इनकी बॉडी की। बायलैटरल मीन कि जिसको कट हाफ में डिवाइड किया किया जाए तो वो टू मिरर इमेजेस जो है वो बनाई, ठीक है। उनकी बॉडी जो शेप होती है यूनिरेमियंस की वो या तो स्फेरिकल होगी या फिर लॉन्ग एंड थिन होगी, ठीक है। Long and thin like segmented इनकी बॉडी होती है और आर्थ्रोपोड से ही बिलोंग करती है और थोड़ी सी मतलब कि इसके पास जो होती है वो ब्रांचेज भी जो होती हैं वो अराइज होती हैं। उसके पास होता है माउथ होता है, स्ट्रेट गट होता है एंड एनस होता है। माउथ मीन के माउथ अभी हमने पढ़ा कुछ इसके माउथ पार्ट होते हैं, मैग्जिला होता है, मैंडिबल होता है। तो ये माउथ पार्ट जो होते हैं इसको फूड ऑब्टेन करने में हेल्प आउट करते हैं। इनके पास स्ट्रेट गट होता है, गट में इनके पास कम्प्लीटली डाइजेस्टिव ट्रैक होता है। Then anus, anus जो होता है ये इनके पास एक ओपनिंग होती है, आउटर ओपनिंग, जिसके थ्रू ये एक्सक्रीट करते हैं वेस्ट मटेरियल। इनके पास अगर हम इनकी रिप्रोडक्शन की बात करें तो ये डायोशियस होते हैं, इनके पास सेक्सेस जो होते हैं वो सेपरेट होते हैं और इनके अंदर फर्टिलाइजेशन भी इंटरनल होती है, ठीक है। इनके अंदर जो इंटरनल फर्टिलाइजेशन होती है, कोर्टशिप होती है इनके अंदर, और ये कोर्टशिप करने के बाद जो है वो एक्सटर्नली जो है वो हैच करते हैं एग को। हैच करने के बाद ये जो है वो एक्सटर्नली जो है वो उसकी डेवलपमेंट करवाते हैं। Then जो है अगर हम इसके एक्सोस्केलेटन की बात करें तो इनका जो एक्सोस्केलेटन होता है वो मेड अप ऑफ काइटन होता है, ठीक है। काइटन जो होता है वो एक पॉलीसेक्राइड है जो कि बहुत हार्ड होता है और ये इनके एक्सोस्केलेटन में पाया जाता है जो कि इनको प्रोटेक्शन देता है इसके इन इनको इन्वायरमेंट से और इंडेंजर स्पीशीज़ से। सबसे पहले हमारे पास इनके पास जो होती है वो जॉइंटेड लेग्स होती हैं। जॉइंटेड मीनिंग इनकी लेग जो होती है सिंगल ब्रांच होती है, उसके ऊपर जॉइंट्स बने होते हैं जो कि इनको इनकी लेग्स को मोल्ड करने में, इनकी लेग्स को मूवमेंट करने में, ठीक है, हेल्प आउट करती हैं। नेक्स्ट इसका ये स्ट्रक्चर है, ये देखें इसकी डायग्राम है यूनिरेमियंस की। इनकी जो लेग्स हैं वो क्या हैं, यूनिरेमस हैं, ठीक है, सिंगल ब्रांच है और जॉइंटेड है, जॉइंट प्रेजेंट है इनके ऊपर और बॉडी के ऊपर सेगमेंट बने हुए हैं और सेगमेंट के साथ ही हर सेगमेंट की अपने अपने पेयर ऑफ लेग्स होते हैं। वन पेयर ऑफ लेग्स भी हो सकते हैं, टू पेयर ऑफ लेग्स भी होते हैं। ये जो फर्स्ट इसका माउथ पार्ट है इसके ऊपर सेंसरी स्ट्रक्चर एंटीना प्रेजेंट है जो कि इनको सेंस करने में और सेंस करने में हेल्प आउट करता है। उनके माउथ रीजन में मैंडिबल, मैग्जिला ये सारी चीज़ें प्रेजेंट होती है और इसका जो एक्सोस्केलेटन है ये बहुत हार्ड होता है और काइटन से मिलके बना होता है।
Then इसका, इसकी सेकंड हेडिंग है क्लासेस, क्लासिफिकेशन। यूनिरेमियंस को फोर मेन क्लासेस में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट क्लास इसकी चिलोपोडा जो कि सेंटीपीड जिसके अंदर आते हैं, डिप्लोपोडा जिसके अंदर मिलीपेड्स आते हैं, इंसेक्टा जिसके अंदर इंसेक्ट्स आते हैं, ठीक है। क्लास पायरोपोडा और ये फोर्थ क्लास है और ये ज़्यादातर जो होते हैं ये टर्शियल इन्वायरमेंट में ही पाए जाते हैं। अब हम one by one in fourth classes को पढ़ेंगे, उनके करैक्टरिस्टिक्स और उनके जो इम्पोर्टेंट जो हैं वो जो इम्पोर्टेंट स्पीशी हैं जो बिलोंग करती हैं इन क्लासेस से उनको भी पढ़ेंगे। फर्स्टली हम सेंटीपीड की बात करते हैं। सेंटीपीड जो होती हैं ये क्लास सेंटीपीडा से बिलोंग करते हैं और इनके पास जो होती इन इनका लिटरल मीनिंग सेंटीपीड का मतलब होता है हंड्रेड लेग्स। हंड्रेड लेग्स हमने पढ़ा था कि ईच सेगमेंट जो इनकी बॉडी का होता है वन पेयर ऑफ लेग्स जो होते हैं उनके पास होते हैं। इस तरह अगर इनके पास फिफ्टी सेगमेंट होंगे इनकी बॉडी के ऊपर पूरी हंड्रेड लेग्स होंगी। तो ये ऐसे एनिमल हैं जिनकी बॉडी के ऊपर हंड्रेड लेग्स होती हैं और पेयर की फॉर्म फॉर्म में होती है और हर सेगमेंट का one pair of legs present होती है। और जो फर्स्ट सेगमेंट होता है उसके पास सिर्फ सेंसरी एंटीना होते हैं और उसके पास भी जो हमारे पास पॉइजनस क्लास भी पाए जाते हैं। नेक्स्ट है ये जो पॉइजनस क्लास है इनकी इनके फर्स्ट सेगमेंट के ऊपर जो पॉइजनस क्लास हैं ये क्या काम करते हैं, ये पॉइजनस क्लास जो होते हैं ये मॉडिफाई होते हैं और ये विनोमस जो होता है एक जहरीला मादा होता है, जहरीला एक विनोमस केमिकल जो इनकी बॉडी के अंदर पाया जाता है उसको दूसरे एनिमल्स के अंदर इंजेक्ट करने में हेल्प आउट करता है। ये एग्जांपल है हाउस सेंटीपीड की। अक्सर ये आपने घर में अपने देखा होगा इस तरह के हाउस सेंटीपीड ये अक्सर घरों में पाया जाता है और ये ज़्यादातर अक्वाटिक, ये ज़्यादातर टर्शियल रीजन में और ठंडी जगह पे पाया जाता है और, और अक्सर ही ये गार्डन वगैरह में, ठीक है, हाउस गार्डन वगैरह में देखने को मिलता है। ये देखिए इसके जो विनोमस क्लास हैं इनकी बॉडी के ऊपर विनोमस क्लास हैं ये सामने वाले, ये क्या करते हैं, ये इंजेक्ट करते हैं विनोम को इंसेक्ट के अंदर एंड आर्थ्रोपोड के अंदर जो जो इनकी खुराक बनते हैं, क्योंकि ये कॉर्निवोर्स होते हैं, अदर इनवर्टिब्रेट के ऊपर इनवर्टिब्रेट को फीड करते हैं, तो इस वजह से ये अपने विनोमस को, विनोम को यूज़ करते हुए, अपने जहर को यूज़ करते हुए और विनोमस क्लास को यूज़ करते हुए ये दोनों दूसरों, दूसरे एनिमल्स, दूसरे इनवर्टिब्रेट के ऊपर फीड करते हैं। और इनकी एक, एक इनका जो है वो इनकी स्पीशी है जो कि जिसकी मेन क्वालिटी ये है कि वो एट इंचेस तक जो है वो लंबी हो सकती है, ग्रो कर सकती है, ठीक है। एक सेंटीपीड की जो एक स्पीशी है उन वो ग्रो कर सकती है एट इंचेस तक। ये इसकी एक इम्पॉर्टेंट क्वालिटी है जिसकी वजह से हम इसको करेक्टराइज कर सकते हैं।
और ये जो होती हैं इनकी जनरल जो बात की जाए कि ये वर्ल्ड में कहाँ कहाँ पाई जाती हैं, इनकी स्पीशी कितनी है, ठीक है, उनके बॉडी के पास कौन कौन से ऑर्गन होते हैं, तो हम देखते हैं कि ये वर्ल्ड वाइड होती हैं, ठीक है, वर्ल्ड वाइड पूरे वर्ल्ड में पाई जाती हैं और एट थाउजेंड स्पीशी हैं। एस्टिमेट किया जा चुका है कि एट थाउजेंड स्पीशी जो हैं वो एग्जिस्ट कर रही हैं सेंटीपीड्स की। उसके बाद जो है ये टर्शियल हैबिटेट में ज़्यादातर रहते हैं और tropical rain forest, tropical rain forest ऐसी जो होती हैं जगह होती हैं जहाँ पर रेन होती है, सारा साल जो होती है वो फॉरेस्ट के अंदर रेन होती है और मॉइस्ट जो होता है वो हैबिटेट होता है, ये वहाँ में ज़्यादातर पाए जाते हैं। और कुछ जो है इनकी स्पीशी डेजर्ट में भी पाई जाती हैं और वहाँ पे ये बरो बना के रहते हैं और अपने आप को हाइड करके रखते हैं। ये नॉक्टर्नल, मोस्टली नॉक्टर्नल ही होते हैं और ये मोल्टिंग वगैरह भी करते हैं। इनकी कुछ स्पीशीज़ के पास होते हैं वो लैक इनकी आइज़ नहीं होती, तो सेंसरी जो रिसेप्टर इनके पास, सेंसरी ऑर्गन और सेंसरी एंटीना जो इनके पास होते हैं वही इनको हेल्प आउट करते हैं ऑफ्लेक्शन में या फिर सेंस में, ठीक है, इन चीज़ों में इनको हेल्प करते हैं। और ये कुछ के पास जो होती हैं, कुछ एनिमल्स कुछ जो होते हैं इन्वर्टिब्रेट्स इस क्लास के यूनिरेमियंस, उनके पास नंबर ऑफ़ ओसिलाई होते हैं, ठीक है। ओसिलाई जो होती हैं ये एक आईज आई के अंदर स्मॉल यूनिट होते हैं जो कि इनको हेल्प आउट करते हैं। फ़ोटो रिसेप्टर एक तरह के होते हैं जो कि इनको लाइट को डिटेक्ट करने में हेल्प आउट करते हैं। और इन कुछ के पास जो होते हैं वो ट्रू आई कंपाउंड, ठीक है, आई कंपाउंड आई भी कुछ के अंदर प्रेजेंट होती है जिनके अंदर नंबर ऑफ जो होते हैं स्मॉल ओसिलाई जो होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं। अब देख लेते हैं सेंटीपीड्स की स्पीशी, ठीक है, इसकी काफ़ी ज़्यादा स्पीशी होती हैं और इनको इनके नाम से ही हम जो है वो ज़्यादा जानते हैं। इनके साइंटिफिक नाम जो हैं वो ये वाले हैं और इनके कॉमन नेम, इनको हम कॉमन नेम से ज़्यादातर जानते हैं। फर्स्ट है फीदर टेल सेंटीपीड्स, जिनकी टेल जो होती है वो फीदर लाइक होती है, उसके ऊपर फैदर होते हैं, ठीक है। ब्लू रिंग सेंटीपीड्स, इनकी बॉडी जो होती है वो एक रिंग की शेप में होती है और रिंग बनाती है, ठीक है। उसके बाद स्टोन सेंटीपीड, और ये ज़्यादातर स्टोन्स में पाए जाते हैं, इस वजह से इनको स्टोन सेंटीपीड का नाम दिया जाता है। और कुछ होते हैं अर्थ सेंटीपीड, जैसे हमने अभी हाउस सेंटीपीड के बारे में पढ़ा कि, कि ये हाउस के अंदर पाए जाते हैं, गार्डन्स के अंदर पाए जाते हैं, तो ये अर्थ सेंटीपीड में आ जाते हैं। गैलापेगस सेंटीपीड, गैलापेगस सेंटीपीड्स ऐसे सेंटीपीड होते हैं जिनके पास विनोमस क्लास होते हैं और वो अदर प्रे के ऊपर जो है वो फीड करते हैं और उसको पैरालाइज कर देते हैं और उसको उसको जो है वो उसके ऊपर फीड करते हैं पैरालाइज करने के बाद, उनको गैलापेगस जो है वो सेंटीपीड का नाम दिया जाता है।
आगे जो है वो सेकंड क्लास है, क्लास डिप्लोपोडा। डिप्लोपोडा जो है वो बिलोंग, इसमें आते हैं मिलीपेड्स आते हैं, ठीक है। और इनके पास जो होता है एक्सोस्केलेटन होता है बहुत हार्ड होता है और प्रोटेक्टिव होता है, ठीक है। और इसके बॉडी जो होती है सिर्फ इसके जो इसका डॉर्सल रीजन होता है उसको ही कवर करता है ये इसका स्केलेटन, और ये कवर नहीं करता इसकी लेग्स को, और रोज़ होती हैं जो लेग्स की इसकी स्पेस को कवर नहीं करता। तो अपने आप को अपनी जो लेग्स हैं इनको क्या, इनको प्रोटेक्ट करने के लिए क्या करते हैं, ये कॉइल कर लेते हैं टाइटली, ठीक है। और ये अपने आप को कॉइल कर लेते हैं टाइटली ताकि वो उन स्पेसिस को जो रोज़ हैं, उनकी लेग्स की रोज़ हैं, उनको प्रोटेक्ट करने के लिए, ठीक है, उनको बाहर वाले इन्वायरमेंट से बचाने के लिए, किसी भी डेंजर से प्रोटेक्ट करने के लिए वो उनको रोल कर लेते हैं, उनको बचा लेते हैं, क्योंकि वो पार्ट उनका बहुत सॉफ्ट होता है। अगर कोई भी चीज़ उसके साथ टच कर जाए, कोई भी बाहर से कोई भी इन्वायरमेंट में अगर चेंजेस आ रही हों, कोई भी एनिमल है, ठीक है, उसके साथ टच कर जाए तो वो उनको हार्म हार्म जो है वो फेस करना पड़ सकता है। सो इसलिए वो जो हैं वो क्या करते हैं, अपने आप को हाइड कर लेते हैं, एक रिंग की फॉर्म जो है वो बना लेते हैं। नेक्स्ट जो है इसको डिवाइड किया जाता है टू ऑर्डर में, मिलीपेड्स को डिवाइड किया जाता है टू ऑर्डर में, ठीक है, on the base of shape, इनकी शेप की बना पर। वन ऑर्डर जो होता है उनको कहते हैं फ्लैटन मिलीपेड्स, ये फ्लैटेंड होते हैं, ठीक है, इनकी बॉडी बिल्कुल फ्लैट होती है और उसके बाद ये राउंडेड नहीं होते बल्कि ये इलांगेट होते हैं। लेकिन जो दूसरा ऑर्डर है उसमें बॉडी जो होती है वो राउंड बॉडी होती है, अपने आप को एक रिंग की शेप में इन्होंने कवर किया होता है और राउंडेड बॉडी जो है वो फॉर्म करते हैं। और इनके लिटरल अगर हम मीनिंग की बात की जाए तो इन मिलीपेड का लिटरल मीनिंग होता है थाउजेंड लेग्स, ठीक है, थाउजेंड लेग्स जो बेयर करते हैं, लेकिन इनके पास एक्चुअली थाउजेंड लेग्स होती नहीं है, लेकिन सिक्स हंड्रेड जो है वो लेग्स इनकी बॉडी के अंदर पाई जाती हैं। इनके सेग-, इनके जो बॉडी के ऊपर जो सेगमेंट होते हैं, हर सेगमेंट के ऊपर टू पेयर ऑफ लेग्स होती हैं या ज़्यादा भी हो सकते हैं, जो कि इनको हेल्प आउट करती है, बरोइंग में हेल्प आउट करती है और इनको जो है वो क्रॉलिंग में हेल्प आउट करती है और इनको फास्टली मूवमेंट में भी हेल्प आउट करती है। Then जो है इसका देख लेते हैं, इसकी कुछ एग्जांपल्स हैं। uh, ये इसका जो है इंटरनल स्ट्रक्चर, एक्सटर्नल स्ट्रक्चर है, इसके पास लेग्स हैं, लेग्स के पास पॉइजनस जार्स हैं, एंटीना है, ओसिलाई। ओसिलाई अभी हमने आइज़ की बात की है, ओसिलाई जो होती हैं वो आई, आई के अंदर प्रेजेंट होता है जो कि लाइट को कैप्चर करने के लिए यूज़ होती हैं। उनकी बॉडी के ऊपर डिफरेंट सेगमेंट्स होते हैं और इनके पास जो होती हैं वो seam between body segment, body segment के दरमियान जो होता है एक स्यूचर लाइक स्ट्रक्चर होता है जो सॉफ्ट होता है और उसके ऊपर कोई भी एक्सोस्केलेटन प्रेजेंट नहीं होता और ये लेग रोज़ के दरमियान ही होता है और इसको प्रोटेक्ट करने के लिए अपनी बॉडी को रोल कर लेते हैं।
ये इसकी मिलीपेड्स की आ, का स्ट्रक्चर है। नेक्स्ट जो है थर्ड क्लास है क्लास इंसेक्टा। ये हमारी थर्ड क्लास है, क्लास यूनिरेमियन से बिलोंग करती है, फाइलम यूनिरेमियन से बिलोंग करती है, थर्ड क्लास है ये। इसकी कुछ करैक्टरिस्टिक्स में देखें, इनकी, इसको हम हेक्सापोडा भी बोलते हैं। हेक्सापोडा मीन पोडा मीन पोड होता है ना, फुट होना या लेग्स का, और हेक्सा मीन सिक्स, तो इनके पास सिक्स लेग्स होती हैं, तो इस वजह से हम इसको क्या बोलते हैं कि ये क्या है, हेक्सापोडा, और उसका जनरल नेम है क्लास इंसेक्टा। ठीक है, इनकी बॉडी जो होती है वो सेगमेंटेड होती है, थ्री सेगमेंट टोटल होते हैं। लास्ट हमने मिलीपीड और सेंटीपीड के बारे में पढ़ा, उनकी बॉडी के ऊपर fifty segment, hundred segment, thousand segment तक होते हैं, लेकिन इनकी बॉडी जो होती है, इनकी बॉडी के ऊपर ओनली थ्री सेगमेंट होते हैं, और वो भी जनरलाइज्ड होते हैं और स्पेशलाइज्ड होते हैं फॉर फंक्शन के लिए। इनके थ्री सेगमेंट होते हैं, हेड होता है फर्स्ट, थॉरेक्स होती है और एब्डोमेन होती है। हेड रीजन जो होता है वो सेंसरी और वो जिसके अंदर ब्रेन होता है, सिंपल ब्रेन होता है, और वो सेंसरी स्ट्रक्चर्स को कंट्रोल करने के लिए यूज़ होता है। थॉरेक्स जो होता है इसका जो है नेक रीजन होता है, एब्डोमेन होती है जिसके अंदर इसके विजरल जो मैसेज होते हैं, रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर होते हैं, एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर्स होते हैं, वो प्रेजेंट होते हैं। उनके पास सिक्स लेग्स हैं, इस वजह से इनको हेक्सापोडा का नाम भी दिया जाता है। इनके पास वन पेयर ऑफ एंटीना होते हैं। ठीक है, इन एनिमल्स के पास क्या होता है, वन पेयर ऑफ एंटीना। और इनके पास जो होता है वो सिंपल ब्रेन होता है जो कि सेफलाइजेशन के बाद बनता है और इनकी बॉडी की मूवमेंट को कंट्रोल करता है। और इनके पास जो होता है हार्ड एक्सोस्केलेटन होता है जो कि एक्सटर्नली पाया जाता है। एक्सोस्केलेटन हम बोलते हैं जो कि बॉडी के एक्सटर्नल साइड पे पाया जाता है और इंटरनल टिश्यूज़ को वो प्रोटेक्ट करता है। तो इनकी बॉडी के अंदर भी ये इंपॉर्टेंट क्वालिटी है कि तमाम इंसेक्ट्स के पास जो होते हैं वो एक्सोस्केलेटन होता है और यूनिरेमियन जो सब फाइलम है इन सब के पास ही एक्सोस्केलेटन जो है वो पाया जाता है और वो काइटन से मिलके बना होता है। जैसे कि हमने पीछे पढ़ा, काइटन जो है वो एक पॉलीसेक्राइड है जो कि बहुत टफ और लेदरी होता है और बॉडी को प्रोटेक्ट करता है, हाइड्रोफोबिक होता है और वाटर को जो है वो उससे बचाता है और सरफेस को जो है वो डिहाइड्रेशन से भी प्रोटेक्ट करता है। और जब ये, क्योंकि ये मोल्टिंग करते हैं, एक्डाइसिस करते हैं, जब इनका साइज़ बढ़ना शुरू हो जाता है तो इनका जो शेल है वो डिक्रीज़ करना शुरू कर देता है। जब शेल जो है वो इनका एक्सोस्केलेटन, शेल को ही बोल रहे हैं, जो एक्सोस्केलेटन है वो जो शॉर्ट होना शुरू हो जाता है तब ये मोल्टिंग करते हैं, यानी कि अपनी स्किन की शेडिंग करते हैं, एक्डाइसिस करते हैं। और उनकी बॉडी की जो लेयर होती है एपिडर्मिस, वो न्यू जो है वो एक्सोस्केलेटन जो है वो रिलीज़ करती है। और ये सारा प्रोसीजर ये नॉक्टर्नल हो के कहीं छुप के करते हैं और यूजुअली ये नॉक्टर्नल ही होते हैं। और ये अपना रिप्रोडक्शन और मोल्टिंग एक्डाइसिस का जो प्रोसेस होता है ये एक नॉक्टर्नल फॉर्म में ही परफॉर्म करते हैं।
अब हम इसके सेगमेंट के बारे में देख लेते हैं। हमने देखा था इसके थ्री सेगमेंट होते हैं और इसके बाद थ्री पेयर ऑफ लेग्स होती हैं, ठीक है। और इसकी थ्री पेयर ऑफ लेग्स होती हैं वो एब्डोमेन थोरेक्स रीजन में पाई जाती हैं। एब्डोमेन रीजन में विस्करल मैसेज होते हैं। इनके पास टू पेयर ऑफ या वन पेयर ऑफ विंग्स भी प्रेजेंट होते हैं। इनकी बॉडी के आगे एंटीना और कुछ इनके माउथ पार्ट भी होते हैं जो कि इनको फीडिंग में हेल्प आउट करते हैं। इसका जो हेड रीजन है वो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस हेड रीजन के थ्रू ये फीडिंग करते हैं और ये डिफरेंट फंक्शन भी परफॉर्म करते हैं और सेंस सेंसरी जो स्ट्रक्चर होते हैं इनकी हेड के ऊपर वो भी सेंस करने में हेल्प आउट करते हैं। तो सबसे पहले इनके पास एंटीना होते हैं। लास्ट टाइम हमने पढ़ा तो वन पेयर ऑफ एंटीना होता है जो कि इनको हेल्प आउट करता है सेंस करने में, ठीक है। एनवायरनमेंट के अंदर कोई डेंजर है और कुछ केमिकल चेंजेस आ रही हैं, एनवायरमेंटल चेंजेस चेंजेस आ रही हैं तो इसको ये सेंस करते हैं और फूड को भी ऑब्टेन करने में, फूड को सेंस करने में भी ये हेल्प आउट होता है। उसके पास कंपाउंड आइज़ होते हैं और स्मॉल जो यूनिट होते हैं उनको ओसिलाई बोलते हैं। और इनकी बॉडी के पास, इनके पास होते हैं वो हमने अभी देखा था कि इनके माउथ पार्ट में जो है वो मैंडिबल होती है, मैग्जिला, लेबियम, लेब्रम और क्लेप्रस होता है, ठीक है, क्लेपस। तो जो होता है सबसे पहले लेब्रम, लेब्रम जो होता है अपर अपर लिप को भी बोलते हैं और सामने वाले रीजन को भी बोलते हैं। उसके बाद मैंडिबल होता है, मैंडिबल जो होते हैं एक, एक जो तरह की एक बोन होती है, एक तरह का एक माउथ के साइड वाले हिस्से में एक तरह का स्ट्रक्चर होता है जो कि इनको पर्सिंग करने में और च्यूइंग करने में, बाइटिंग करने में हेल्प आउट करता है, ठीक है। और मैग्जिला, मैग्जिला जो होते हैं ये एक तरह के हमारे पास जो ब्रांचेज ही होती हैं, ठीक है, एक तरह के एंटीना लाइक स्ट्रक्चर ही होते हैं, लेग्स लाइक स्ट्रक्चर होते हैं जो कि किसी भी प्रे को होल्ड करने में, उसके अंदर अपना विनोम जो है वो डालने में हेल्प आउट करते हैं। और लेबियम जो होता है वो लोड जो है वो लिप होता है जो कि किसी चीज़ को होल्ड करने में हेल्प आउट करता है, ठीक है। इसका ये हेड रीजन था जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। और हम ये पढ़ते हैं कि सबसे ज़्यादा जो ऑर्थोपो सबसे ज़्यादा जो इनवर्टिब्रेट्स हैं उन सब में जो क्लास इंसेक्टा है या हेक्सापोड है वो सबसे ज़्यादा कॉमनली लैंड पे एग्जिस्ट करते हैं। तो इनकी रीज़न क्या है इनकी एग्जिस्ट करने की, इनके मतलब क्यों सक्सेसफुल हैं ज़्यादा लैंड में इनवर्टिब्रेट के अंदर। <clears throat> सबसे पहले जो लैंड पे सबसे पहले आए थे मोलस्क आए थे एंड वर्म्स आए थे लैंड के ऊपर, ठीक है। और ये क्या थे कि इन्होंने no other competition or predator, और इनके अलावा कोई भी लैंड के ऊपर शुरू में कंपटीशन नहीं था, प्रेडेटर नहीं थे और मोलस्क और वर्म्स ही एग्जिस्ट करते थे, ठीक है। और उसके बाद जो है इंसेक्ट जो है वो डेवलप होना शुरू हुए। तो इन्होंने क्या किया कि एक्सोस्केलेटन इनके पास मौजूद था जो कि इनको लैंड में ईजीली इजीली जो है वो सर्वाइव करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट था। तो उस लैंड के ऊपर जो है वो प्लांट भी एग्जिस्ट करते थे और प्लांट जो है वो मतलब उस टाइम जो थे वो अनटैप्ड, अनटैप्ड का मतलब होता है जिसको कोई भी यूज़ ना कर सके, क्योंकि वर्म्स वगैरह जो हैं और मोलस्क जो हैं, मोलस्क जो हैं वो प्लांट के ऊपर, जो प्लांट को फीड के लिए, फीडिंग के लिए यूज़ नहीं थे करते, सो इस वजह से प्लांट जो थे वो अनटैप्ड थे, ठीक है। और इस तरह ये इनके लिए एक फूड का रिसोर्स बन के इंसेक्ट के लिए शुरू शुरू में, ठीक है। और जब मोलस्क और वर्म के अलावा कोई भी प्रीडेटर, कोई भी कंपटीशन नहीं था, फूड भी, फूड रिसोर्सेज भी बहुत ज़्यादा अवेलेबल थे, तब इन्होंने अपने आप को बहुत ज़्यादा इवॉल्व किया, अपनी एक डाइवर्सिटी बनाई, एक तरह का डाइवर्स ग्रुप ये बन के जो है हमारे पास अब तक, अभी तक जो है वो पाया जाता है इन्वर्टिब्रेट के अंदर। तो सो इस वजह से कहते हैं कि इंसेक्ट जो है वो बहुत ही सक्सेसफुल हैं, क्योंकि शुरू में जो है इनके पास जो कंपटीशन करने के लिए और इनके कोई भी प्रेडेटर मौजूद नहीं था इनको प्रे करने के लिए, और फूड रिसोर्सेज भी काफ़ी ज़्यादा पाए जाते थे, तो इन्वायरमेंट इनको सूटेबल मिला, तो इस वजह से ये बहुत ज़्यादा डाइवर्स हो गए, इनका ग्रुप जो है वो बहुत ज़्यादा डाइवर्स हो गया। तो हम इसी वजह से कहते हैं कि इन्वर्टिब्रेट के अंदर जो इंसेक्ट है वो सबसे ज़्यादा डोमिनेंट है और इनकी बहुत ज़्यादा स्पीशी, बहुत ज़्यादा जो है वो क्लासेस जो हैं, क्लासेस नहीं सॉरी, मतलब स्पीशी जो है इनकी वो बहुत ज़्यादा डाइवर्स है और बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में पाई जाती हैं इस लैंड के ऊपर, और ये वर्ल्ड वाइड है, ये डेजर्ट में, रेन फॉरेस्ट में, हर जगह पर पाए जाते हैं। आगे फोर्थ वन क्लास है क्लास पायरोपोडा। ये जो क्लास पायरोपोडा है ये ज़्यादातर फॉरेस्ट वगैरह में ही पाए जाते हैं। ये स्मॉल होते हैं, ठीक है, ये पेल होते हैं, मतलब कि इनका लाइट शेड में कलर होता है, और ये लाइक आर्थ्रोपोड से ही आ, मतलब बिलोंग करते हैं, उन जैसे ही होते हैं, सेगमेंटेड बॉडी होती है और ज़्यादा ये लॉन्गेट नहीं होते, बल्कि ये राउंडेड थोड़ी सी बॉडी की शेप को शो करते हैं। इनकी एट थर्टी स्पीशी हैं जो कि ट्वेल्व फैमिली के अंदर एग्जिस्ट करती हैं और ये वर्ल्ड वाइड हैं, ठीक है, हर जगह ये ज़्यादा पाए जाते हैं, जो कि वर्ल्ड वाइड में इनके जो, जो ज़्यादा मॉइस्ट हैबिटेट हैं, ठीक है, क्योंकि वर्ल्ड वाइड जो है इस वर्ल्ड में ज़्यादातर अक्वाटिक रीजन जो है वो बहुत ज़्यादा है, तो इस वजह से हम कहते हैं ज़्यादातर मोस्टली, मोस्टली जो है ये मॉइस्ट हैबिटेट में ही पाए जाते हैं और ये सॉइल में रहते हैं, सॉइल के अंदर रहते हैं। और लीफ मोल्ड, लीफ मोल्ड बोलते हैं कि लीफ जो है वो इकट्ठे होकर एक तरह का मतलब डिकम्पोज मटेरियल जब बनाते हैं, ब्राउनिश कलर जो बनाते हैं, उसके अंदर ये पाए जाते हैं, ठीक है। और ये सेंटीपीड की तरह के ही लगते हैं, लेकिन इनकी जो लेंथ होती है वो शॉर्ट होती है। इनकी बॉडी जो होती है सॉफ्ट सिलेंड्रिकल एनिमल होते हैं, ये बॉडी सॉफ्ट होती है। और उनका जो आ, हम अगर इनकी लेंथ की बात करें zero point five to टू मिलीमीटर तक ये लॉन्ग होते हैं। इनकी बॉडी जो लॉन्ग होती है वो zero point five to two millimetre की रेंज में आती है, ठीक है। और फर्स्टली जब ये इन डेवलपमेंट की स्टेज पे होती है, इन स्टार बोलते हैं डेवलपमेंटल स्टेज, ठीक है। उनके पास सिर्फ थ्री पेयर ऑफ लेग्स होते हैं, only three pair of legs. जब वो आहिस्ता आहिस्ता जब वो मोल्टिंग करते हैं, हर मोल्ट के ऊपर इनके पास जो नंबर ऑफ लेग्स जो है वो इंक्रीजेस करना शुरू कर देती हैं और साथ में सेगमेंट भी इंक्रीज़ करना शुरू कर देते हैं, ठीक है। उनके पास जब ये एडल्ट होते हैं तो एडल्ट होने के साथ इनके पास जो हैं वो nine to eleven pair of legs जो हैं वो फॉर्म हो जाती हैं, ठीक है। इनके पास हम अगर हम बात करें आइज़ की बात करें, हार्ट की, इनके हार्ट की बात करें तो इनके पास जो ना आइज़ होती हैं ना हार्ट होते हैं, और लेकिन इनके पास सेंसरी ऑर्गन जो होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं। सेंसरी ऑर्गन जो है इस पूरे सब फाइलम यूनिरेमियंस की जो है एक करेक्टरिस करेक्टर है कि इन सब के पास जो होते हैं वो एंटीना होते हैं, जिसके थ्रू ये सेंसरी स्ट्रक्चर, सेंसरी जो फंक्शन है उनको परफॉर्म करते हैं। उसके थ्रू ये डिटेक्ट लाइट भी कर सकते हैं। सो इनके पास आइज़ नहीं होती, सो ये एंटीना के थ्रू ही लाइट को डिटेक्ट करते हैं। तो ये था आज का लेक्चर और आर्थ्रोपोड का जो कंप्लीट समरी है, कंप्लीट जो है इसका क्लासेस के साथ हमने इसको कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। होप you कि आपको ये क्लियर हो चुका होगा। अगर कोई भी क्वेश्चन अराइज होता है आपके माइंड में तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कर सकते हैं। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।